नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel KPS the education Adda में। साथियों, आज हम लेकर आए हैं द्वितीय सेमेस्टर डीएलएड का जो तृतीय प्रश्न पत्र है विज्ञान, उसका प्रैक्टिस सेट आज हम लेकर आए हैं। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है वह है कि एलिसा परीक्षण किया जाता है, आपके ऑप्शन है कैंसर में, क्षय में, एड्स में या टाइफाइड में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? एलिसा जो परीक्षण होता है वह एड्स में किया जाता है। Option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन अणु में होता है, पहला ऑप्शन है त्रिक आयनिक बंध, दूसरा ऑप्शन है एकल सहसंयोजी बंध, तीसरा ऑप्शन है द्विक सहसंयोजी बंध और चौथा ऑप्शन है त्रिक सहसंयोजी बंध। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। कैसे होगा? सबसे पहला ऑप्शन हमको दिया गया है त्रिक आयनिक बंध। तो हमसे पूछा गया नाइट्रोजन अणु का, अणु की बात कर रहा है, नाइट्रोजन अणु में क्या होता है? नाइट्रोजन के कितने परमाणु होते हैं? दो परमाणु होते हैं। अगर बात करते हैं आयनिक बंध, आयनिक बंध क्या होता है? यदि कोई भी तत्व है या परमाणु है, यदि कोई तत्व या परमाणु जो है यदि इलेक्ट्रॉन का आदान या प्रदान करता है, यदि इलेक्ट्रॉन को वह देता है, ठीक है, तो उसके ऊपर क्या धनात्मक चार्ज आता है। यदि वह इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो क्या ऋणात्मक चार्ज आता है। तो यही यदि बात करते हैं, यदि यदि ठीक है, यही बात होती है किसमें, यदि बात करता है परमाणु की, जैसे कि नाइट्रोजन परमाणु है तो परमाणु क्या होगा, सिंगल होता है, इसकी क्या होती है सेवन एन फोर्टीन होता है। तो यदि यहाँ पे बात करते हैं, यदि नाइट्रोजन अणु को प्रदान करता है या अणु को ग्रहण करता है तो वहाँ पर आयनिक बंध बनता है। आय, आयनिक बंध क्या कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, धनात्मक और ऋणात्मक। और यहाँ पर बात कर रहा है नाइट्रोजन अणु की बात कर रहा है। यदि नाइट्रोजन अणु की बात कर रहा है तो एन टू की बात करेगा, ठीक है। एन टू क्या एक नाइट्रोजन अणु है। यदि बात करते हैं कैसे ये बनाता है, तो आपको पता है एन में कितने तत्व होते हैं, सेवन होते हैं। यदि इसको हम भरते हैं किसमें, के एल एम एन में, ठीक है, तो के में कितने तत्व रहेंगे, टू रहेंगे, एल में फाइव रहेंगे, ठीक है। के में दो तत्व रहेंगे और एल में कितने रहेंगे, फाइव रहेंगे। क्योंकि जब बैलेंसी पूरी करते हैं तो एन के जो बाह्य कोश में कितने पाँच इलेक्ट्रॉन रहते हैं और दूसरा एन है इसके भी बाह्य कोश में कितने रहेंगे, पाँच परमाणु रहेंगे।
ठीक है। अब क्या जब बैलेंसी पूरा करने के लिए क्या करते हैं, ये नाइट्रोजन है तीन इसके और तीन इसके के साथ क्या करेगा, आ, संयोजन कर लेगा या संयोजी बंध बना लेगा। और यहाँ पर कितने हो गए, यदि इस तीन के साथ वह संयोजी बंध बनाता है, यदि वह तीन इसके ग्रहण कर ले, कर लेता है, ठीक है, आपस में यदि इसको जरूरत हुई तो इसने आपस में क्या एक तीन का तीन परमाणुओं का एक आपस में बंध बना लिया है, ठीक है, तीन परमाणुओं का क्या संयोजन, यहाँ पर कितने हो गए, तीन हो गए हैं, ठीक है। अब इसके पास भी कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो जाएंगे, इसकी बाह्य कक्षा पूर्ण हो गई। और यहाँ पर भी इस नाइट्रोजन के भी एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ हो जाएंगे। तो यहाँ पर इसके क्या हो जाएंगे, जो एन है इसके जो बाह्य को त्रिक सही संयोजी बंध बना लेगा, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि यह तीन इलेक्ट्रॉनों का क्या कर रहा है, आपस में आपस में क्या कर रहा है, सही संयोजी बंध बना रहा है, आपस में क्या एक सह संयोजी बंध बना रहा है, किस कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ, तीन इलेक्ट्रॉनों के साथ। इसीलिए नाइट्रोजन अणु में क्या होता है, त्रिक सही संयोजी बंध होता है। अगला क्वेश्चन है, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक पंद्रह तथा द्रव्यमान संख्या चालीस है तो तत्व के परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी। तो हमसे पूछा गया है, न्यूट्रॉनों की संख्या पूछी गई है। अब ए क्या है, एक तत्व है जिसका परमाणु क्रमांक पंद्रह है और उसका द्रव्यमान संख्या परमाणु भार क्या है, चालीस है। तो न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी, ठीक है, न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी, तो यहाँ पर हम मान लेंगे कि न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है, वह परमाणु भार, परमाणु भार से परमाणु क्रमांक को हम माइनस कर देते हैं, परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या को हम क्या माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर न्यूट्रॉनों की संख्या एन बराबर कितना हो जाएगा, परमाणु भार चालीस है हमारा, से पंद्रह माइनस कर देंगे तो कितना, यहाँ पर पच्चीस न्यूट्रॉनों की संख्या हो जाएगी, ठीक है, पच्चीस ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न है कि दाएं निलय से अशुद्ध रुधिर किस अंग में चला जाता है। तो दाएं निलय की बात कर रहा है, तो दाएं निलय से अशुद्ध रुधिर किस अंग में चला जाता है। तो अगर बात करते हैं दाएं निलय से, तो आपने एक चीज़ सुना होगा, एक फुसफुस धमनी होती है और फुसफुस सिरा होता है, ठीक है। फुसफुस धमनी में क्या होता है, धमनियों में कैसा शुद्ध रक्त बहता है, लेकिन फुसफुस धमनी में क्या बहता है, अशुद्ध रक्त बहता है। वहीं सिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है, लेकिन फुसफुस सिरा में कैसा शुद्ध रक्त बहता है, ठीक है। इस पॉइंट को आपको याद कर लेना चाहिए, ठीक है। तो दाएं निलय से अशुद्ध रुधिर किस अंग में जाता है, तो दाएं निलय से अशुद्ध रुधिर फुसफुस धमनी, फुसफुस धमनी क्या होती है, ऑक्सीजन रहित रक्त या अशुद्ध रक्त को दाएं निलय से कहाँ के लेकर जाता है, फेफड़ों तक लेकर जाता है। फुसफुस धमनी ऑक्सीजन रहित रक्त या अशुद्ध रुधिर को दाएं निलय से रुधिर दाएं निलय से फेफड़ों तक ले जाता है। ठीक है, चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोल में होती है क्या आंतरिक ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा या रासायनिक ऊर्जा? तो आप याद कर लेना पेट्रोल में कैसी रासायनिक ऊर्जा होती है। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आपके ऑप्शन है डायनेमो, सोलर सेल, विद्युत मोटर या सितार। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, विद्युत मोटर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि अम्ल वे पदार्थ हैं जो, पहला ऑप्शन है जल से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, दूसरा है जलीय विलयन में hydronium ion H two O positive बनाते हैं, या तीसरा ऑप्शन है जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन एच आयन देते हैं, या चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। यदि बात करते हैं अम्ल की, तो सबसे पहले आपको याद होगा कि अम्ल की जो एक परिभाषा है वह हमें पता है कि अम्ल जो होता है जल से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन आयन देता है, एच पॉजिटिव देता है। ठीक है, और क्षार जो होते हैं वह जल से क्रिया करके ओ एच निगेटिव देते हैं। ठीक है, सबसे पहला ऑप्शन लिखा है कि जल से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, तो यहाँ पर गैस की बात कर दी गई है, हाइड्रोजन आयन होना चाहिए, इसीलिए गैस दिया गया है, इसलिए यह ऑप्शन हमारा गलत होगा। ठीक है, अगला ऑप्शन है कि जलीय विलयन में hydronium ion H two O positive बनाते हैं, और अगला पॉइंट है कि जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन एच निगेटिव देते हैं। एच निगेटिव नहीं, एच निगेटिव नहीं, क्या होता है, एच पॉजिटिव देते हैं। अम्ल जलीय विलयन से अभिक्रिया करके एच पॉजिटिव देते हैं। पहला ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा और हमारा तीसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा, पहला हमारा गलत हो जाएगा और तीसरा गलत हो जाएगा। अब हमारा दूसरा बचता है कि जलीय विलयन में hydronium ion H two O positive बनाते हैं, यह हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। जलीय विलयन में अम्ल जलीय विलयन में क्रिया करके एच टू ओ पॉजिटिव बनाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है विटामिन सी का रासायनिक नाम है। आपके ऑप्शन है रेटिनॉल, एक्सकार्बिक एसिड या थायोमिन, या चौथा ऑप्शन है टोकोफेरॉल। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ascorbic acid. Option number B हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है। अगला क्वेश्चन है द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है। आपके ऑप्शन है कैंची, हैंडपंप, सरौता या चिमटा। तो आपका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, सरौता होगा। द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक क्या है, सरौता है।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सूचक इंडिकेट नहीं है? पहला क्या है? लाल लिटमस, दूसरा क्या है? मिथाइल ऑरेंज, तीसरा ऑप्शन है फिनाप्थिलिन और चौथा ऑप्शन है एंटासिड। तो इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा? एंटासिड होगा। ठीक है, लाल लिटमस पेपर आपने सुना है, मिथाइल ऑरेंज सुना है, फिनाप्थिलिन सुना है, ये तीनों क्या है? इंडिकेट है, सूचक हैं, और जो एंटासिड है वह क्या सूचक नहीं है। तो साथियों ये थे हमारे आज के प्रश्न। आज हम लेकर आए थे डीएलएड द्वितीय सेमेस्टर का जो तृतीय प्रश्न पत्र है विज्ञान, उसके प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन थे, उन बहुविकल्पी प्रश्नों को आज हमने हल किया है। ठीक है साथियों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। साथियों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लाइक कर दें तथा अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर दें। Thanks for watching.